ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदा बनी रहे। ये वीडियो धनु यानी कि SAGITTARIUS के लिए अत्यंत विशेष है, क्योंकि ये वीडियो है सितंबर 2024 के मासिक राशिफल के बारे में। कैसा रहेगा सितंबर का महीना धनु वाले लोगों के लिए। मेरा मासिक राशिफल जीवन की प्रमुख चीज़ों पर आधारित होता है, जैसे कि सामान्य विश्लेषण, career, business, income, investment, love life, married life, students और सेहत। और इसके साथ ही वीडियो के अंत में मैं कुछ विशेष उपाय भी बताता हूँ, जिसके करने से महीने की सकारात्मकता में वृद्धि अवश्य होती है। यदि आपकी लग्न राशि धनु है या आपकी चंद्र राशि धनु है, दोनों ही गाइडेंस के लिए अवश्य इस राशिफल को देख सकते हैं। व्यक्तिगत तौर पे मेरा मानना है लग्न राशि से देखेंगे तो अच्छा है, इनकेस नहीं पता आपकी, आपको अपनी चंद्र राशि पता है वहाँ से देखते हैं तो वो भी अवश्य इस राशिफल को ऑब्जर्व कर सकते हैं। शुरुआत करते हैं इस अत्यंत महत्वपूर्ण राशिफल का सामान्य विश्लेषण के साथ। शुरुआत करते हैं सामान्य विश्लेषण के साथ। सर्वप्रथम हम लग्न भाव को देखेंगे, लेकिन लग्न भाव को देखने से पहले दो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं इस महीने जिसका ध्यान रखना है आपको। पहला है कि आपके लग्नेश यानी कि गुरु, उनकी स्पीड कम हो रही है। अक्टूबर के महीने में वो वक्री हो जाएंगे, रेट्रोग्रेड हो जाएंगे। और कोई भी ग्रह जब वक्री होता है, स्पेशली बड़े ग्रह, तो उनकी स्पीड पहले ही कम होना शुरू होती है। और मंगल भी दिसंबर में वक्री हो जाएंगे तो उनकी भी स्पीड इस महीने कम होना शुरू हो गई है। आ, मिथुन में वो करीबन दो महीने बिताएंगे, अगस्त के अंत में आ गए थे। यूजली इकतालीस बयालीस दिन या पैंतालीस दिन मैक्सिमम बिताते हैं, अनटिल अनलेस उनकी स्पीड बदलती नहीं है। तो तो ये ग्रह इनका जो धीरे वाला प्रभाव है, मंद प्रभाव है, उसका एक असर पड़ेगा जो मैं बताऊंगा। और इस महीने ग्रहण भी लग रहा है और आपके चौथे भाव में ग्रहण लगेगा, यानी कि अठारह सितंबर को जब चंद्रमा आपके चौथे भाव में होंगे तब ग्रहण लगेगा, जो खगोलीय घटना होती है। एक होता है ग्रहण दोष की सूर्य राहु केतु के साथ है, चंद्र राहु केतु के साथ है, तो ग्रहण दोष लगता है। ये ग्रहण लग रहा है जिसका प्रभाव होता है। शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लग्न भाव को देखेंगे। लग्न पर मंगल का प्रभाव पूरे ही महीने रहेगा। अब मंगल क्या है, आपके पंचमेश हैं और मैंने जैसे कहा वो धीरे हो रहे हैं। ये महीना आपको बहुत कुछ सीखने का, समझने का और समझ के अपने जीवन में इम्प्लीमेंट करने का मौका मिलेगा। मंगल जो है वो आपके बारहवें घर के स्वामी भी हैं। उनका लग्न को देखना भौतिक रूप से विदेश से लाभ, विदेश संबंधित चीज़ों से लाभ दिखाता है, लेकिन बारहवां भाव अंत का है और मंगल अभी यहाँ पे आत्ममंथन के प्रभाव में है और गुरु भी धीरे हो गए हैं। तो ये दोनों ग्रह जो बहुत डायरेक्ट इंपैक्ट आपके ऊपर डाल रहे हैं, बता रहा है कि जीवन थोड़ा सा स्लो होगा, लेकिन आपको बहुत आसपास चल रही चीज़ों आसपास रह रह रहे व्यक्तियों, इनके बारे में समझ आना शुरू हो जाएगा। कौन अपना है, कौन पराया है, किसके साथ रहना अच्छा लगता है, किसके साथ रहना अनकंफर्टेबल होता है, कौन झूठ बोल रहा है, कौन दिखावा कर रहा है, ये सारी चीज़ें आपको पता चलेंगी। तो ये जब भी मैं कहता हूँ वक्री ग्रह होता है, धीरे ग्रह होता है, वो जीवन में एक ठहराव ले आता है, वो आपके कार्यों को बाधित करना शुरू कर देता है ताकि आपको थोड़ा सा समय मिले और उस समय में आप एनालाइज कर पाएँ कि जीवन में चल क्या रहा है। मंगल आपके पंचमेश हैं, लक्ष्मी स्थान के स्वामी हैं, तो पैसा कमाने के आइडियाज़ आएंगे। लेकिन यही मंगल क्योंकि सप्तम में बैठे होंगे, मैरिड लाइफ के लिए बहुत अच्छा प्रभाव नहीं होगा। मंगल का दृष्टि द्वारा प्रभाव लग्न पर भी रहेगा और वाणी के स्थान पर भी रहेगा। इस महीने गुस्सा बहुत ज़्यादा रहेगा और वाणी में भी आपका जो गुस्सा है वो झलकेगा, तो जितना उस पर कंट्रोल कर सकते हैं उस उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। ग्रहण 18 सितंबर को लग रहा है आपके चौथे भाव में, जब चंद्रमा आपके चौथे भाव में आ जाएंगे, और ये चौथा भाव फैमिलीज का, फैमिली का है और इमोशनल हेल्थ का है। तो यहाँ पर आ, थोड़ा सा अपने फैमिली पर ध्यान दीजिएगा। एक इमोशनल डिटैचमेंट हो सकता है, कन्फ्यूजन हो सकता है। ये समय माता जी की सेहत के लिए अच्छा नहीं है, और क्योंकि ये भाव जो है ये सप्तम से दसवां है, इवन आपके और आपके पति, आपके पति पत्नी, बल्कि आप दोनों के बीच में, पति पत्नी के बीच में थोड़े ईगो क्लैशेस हो सकते हैं, और हो सकता है थोड़ा सा इमोशनल लेवल पर आप अलग सा ही फील करें। ये जो 18 सितंबर का समय होगा, इसके 2-3 दिन पहले, 2-3 दिन बाद का समय मानसिक रूप से थोड़ा सा आपके लिए अनिश्चितता भरा रहेगा। तो यहाँ पर बहुत केयरफुल रहना है, मेडिटेशन करना है, पूजा पाठ करना है और अपने जीवन को सिंप्लीफाई करना है। अब ग्रहों के गोचर की तरफ चलते हैं। जो सर्वप्रथम गोचर होगा वो होगा बुध का, और बुध आपके नवम भाव में आकर विराजमान हो जाएंगे 4 तारीख को, 4 सितंबर को। अब ये बुध आदित्य योग बन रहा है और बुध आदित्य योग बन रहा है भाग्य स्थान में, यानी कि एक क्लैरिटी आएगी, भाग्य का साथ मिलेगा, क्योंकि भाग्य स्थान के स्वामी खुद यहाँ बैठे हैं और वो कर्मेश के साथ बैठे हैं, यानी कि बुध के साथ बैठ जाएंगे, और सप्तमेश के साथ बैठे यानी कि करियर और बिजनेस दोनों में ही लाभ प्राप्त होगा, क्योंकि दोनों में ही भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा, क्योंकि भाग्येश और भाग्य स्थान यहाँ पर ये योग बन रहा है। तो बहुत अच्छा है, करियर में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, क्योंकि नवम भाव में ये हो रहा है, तो यदि आप अपने कार्य क्षेत्र में ट्रांसफर चाह रहे थे उसके लिए अच्छा महीना है। लेकिन बॉसेस से और फादर से थोड़े डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो सकते हैं, ईगो थोड़ा सा बढ़ेगा और कहीं ना कहीं एक fake sense of superiority complex आपके अंदर आ जाएगा कि मैं ही श्रेष्ठ हूँ। तो इससे भी बचना है आपको कॉन्शियसली, क्योंकि गुरु का लग्न है, कभी-कभी ऐसे लोगों के अंदर ईगो हो जाता है और ये वही समय है जब आप अपने आप को दूसरों से श्रेष्ठ समझना शुरू करेंगे और गलतियां कर सकते हैं। लेकिन बुद्धिमत्ता का साथ मिलेगा, अपने ईगो को थोड़ा सा नियंत्रित रखेंगे तो अच्छा है। इसके बाद जो गोचर होंगे उनकी बात करते हैं। 16 तारीख को सूर्य 10वें घर में आ जाएंगे, 18 तारीख को शुक्र चले जाएंगे आपके 11वें घर में।
अब इसका प्रभाव क्या रहेगा? सूर्य का दसवें घर में आना बहुत अच्छा होता है, लेकिन केतु के साथ उनका प्रभाव थोड़ा सा कष्टकारी होता है। कार्यक्षेत्र में सब अच्छा भी रहेगा, लेकिन आपका मन नहीं लगेगा, मन कहीं और ही आपका भटक रहा होगा, या तो पर्सनल लाइफ में या अपने आप को कनेक्ट नहीं कर पाएंगे अपने कार्यक्षेत्र से 16 तारीख से 23 तारीख के बीच में यहाँ पे प्रॉब्लम रहेगी। बॉसेस से थोड़े से आर्गुमेंट्स अभी भी हो सकते हैं। शुक्र की बात करते हैं। शुक्र तो बहुत अच्छी अवस्था में है, बहुत अच्छी अवस्था में। एक तो लाभ स्थान के शुक्र, अपनी राशि के शुक्र जो और बली हो गए, और ये उपचय स्थान के शुक्र भी हैं। पैसा बढ़ेगा, अटके हुए काम पूरे होंगे, इच्छाओं की प्राप्ति होगी और कहीं ना कहीं जीवन में एक सकारात्मकता का बोध होगा। तो 18 तारीख के आसपास का समय शुक्र के गोचर के कारण बहुत अच्छा आपका दिख रहा है। बुध का एक और राशि परिवर्तन होगा इस महीने, वो होगा 23 तारीख को, जब बुध आपके 10वें घर में आ जाएंगे। तो 16 से 23 ये जो समय है ये आपके लिए थोड़ा सा सेंसिटिव है, क्योंकि सूर्य केतु के साथ आ गए और यहाँ पर वो भाग्य स्थान के स्वामी भी हैं, तो भाग्य का भी बहुत साथ नहीं मिलेगा। लेकिन जैसे ही बुध 23 तारीख को आपके 10वें घर में आएंगे, अपनी ही राशि में आ जाएंगे और उच्च के हो जाएंगे, तो कार्य क्षेत्र में, कर्मों में जो भी प्रॉब्लम आ रही थी वो दूर होगी। ध्यान ये देना है, जैसे मैंने कहा 16 से 23 ये सूर्य के कारण सेंसिटिव टाइम है, और इसी पीरियड में यानी कि 18 तारीख को ही यहाँ पर ग्रहण भी लग रहा है। तो 18 तारीख से 4-5 दिन पहले, 4-5 दिन बाद तक का समय सेंसिटिव रहेगा। और यहाँ पर जब ग्रहण लगेगा तो 10वें घर को भी देखेगा। तो कार्य क्षेत्र में इसी पीरियड में, यानी कि मान के चलिए कि 14-15 तारीख से 23 तारीख, यहाँ पे उलझने आ सकती हैं, क्लैरिटी की कमी रहेगी और आपसे गलतियाँ हो सकती हैं। धनु वालों में एंग्जाइटी बहुत होती है, मैं कई बार बता चुका हूँ। और जब ये ग्रहण चौथे भाव में लग रहा है, जो इमोशंस का भाव है, तो इस महीने एंग्जाइटी की प्रॉब्लम भी आपको तंग करेगी और उसका प्रभाव आपके हर एरिया पर पड़ सकता है। तो बुरा नहीं है, लेकिन सेंसिटिव महीना है। शुक्र बहुत चीज़ों को बदलेंगे, अच्छा करेंगे, बुध बहुत चीज़ों को बदलेंगे, अच्छा करेंगे, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यकता है अपने इमोशनल हेल्थ पर, एंग्जाइटी पर कंट्रोल और ओवर थिंकिंग पे कंट्रोल। जितना आपने ये कर लिया उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। ओवरऑल महीना शुभ है, बुरा नहीं है, लेकिन इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। हाँ, अच्छा, शनि, शुक्र, मंगल, ये जो काम त्रिकोण आपका एक्टिवेट हो रहा है, अवश्य अवश्य बता रहा है कि आपके आपकी कई इच्छाओं की पूर्ति, जो जीवन रुक सा गया था, जो जीवन थम सा गया था, जो जीवन एक ऐसे जगह पर आके खड़ा हो गया था कि जहाँ से आगे रास्ता ही नहीं दिख रहा था, ये वो महीना है स्पेशली 18-19 तारीख के बाद आपको जीवन में नए रास्ते प्राप्त होंगे, नई राह नई राह प्राप्त होगी, नए मुकाम प्राप्त होंगे। तो बहुत अच्छा महीना है। मेंटल हेल्थ पर बहुत ध्यान देना पड़ेगा। गुरु लग्नेश हैं, छठे भाव में बैठे और वक्री होने की तरफ जा रहे हैं। इवन फिजिकल सेहत के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ध्यान देने की आवश्यकता है आपको। विशेष प्रेडिक्शन, ये महीना आ, तथ्य सामने आने का है, एनलाइटनमेंट, आपको बहुत चीज़ें समझ आना शुरू होंगी। मैं जैसे मैंने शुरू में ही कहा था ना कि लोगों के बारे में पता चलेगा, परिस्थितियों के बारे में पता चलेगा, लोगों के असली चेहरे सामने आएंगे। ऊर्जा रहेगी मंगल के कारण, और चीज़ों को समझने का जो आपका आ, एक लेवल है वो अलग मुकाम पर पहुंचेगा। अचीवमेंट्स का महीना है, नई शुरुआत का महीना है। अपने माइंड को रिलैक्स रखिएगा तो बहुत अच्छा रहेगा। भाग्य का भरपूर आपको साथ प्राप्त होगा, उसमें कोई दो राय नहीं है। और जीवन में आपको नई प्रायोरिटीज़ समझ आ जाएंगी, या फिर अपने जीवन में क्या करना है एटलीस्ट आने वाले कुछ महीनों के लिए, वो आपके मन में एक क्लैरिटी के साथ आ जाएगा। अपने जीवन को सस्टेन करने के लिए क्या ज़रूरी कदम उठाया जाए वो भी आपको इस महीने समझ आएगा। तो महीना अच्छा है। आ, वाणी में सौम्यता अवश्य रखिएगा। कुछ नेगेटिव चीज़ें, वही कहूँगा, गुस्सा, ओवर एक्साइटमेंट, कुछ अचानक से इम्पल्सिव होकर कुछ कह देना, कर देना, और ओवर स्ट्रेस, और वो भी हाइपोथेटिकल सिचुएशंस बनाकर, ये इस महीने तंग करेंगे। करियर की तरफ चलते हैं। ठीक है, महीना बुरा नहीं है, लेकिन थोड़ी सी प्रॉब्लम है, आ, उनकी मैं विवेचना करने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले एक चीज़ का ध्यान रखना है, मंगल सप्तम में है और चौ चौथी दृष्टि से दसवें घर को देख रहे हैं, और यहाँ पर नीच के शुक्र हैं। थोड़ा सा ऑफिस पॉलिटिक्स से बच के रहिएगा। यहाँ पर ऑफिस पॉलिटिक्स तो होती ही है थोड़ी जगह हर जगह, लेकिन उसके स्तर बदलते रहते हैं। यहाँ पर निचले स्तर पर जाकर ऑफिस पॉलिटिक्स हो सकती है, तो बहुत केयरफुल रहेगा, स्पेशली अगर आप बड़ी पोस्ट पे हैं या फिर बहुत कॉम्पिटिटिवनेस है आपके कार्यक्षेत्र में। तो 18 तारीख तक जब तक शुक्र आपके सप्तम में दसवें भाव में है, बहुत बच के रहिएगा, क्योंकि थोड़ी बहुत प्रॉब्लम इसके कारण हो सकती है। और अपने एग्रेशन पर भी कंट्रोल रखिएगा, क्योंकि मंगल का प्रभाव ऐसा है कि वो दसवें घर को देख रहे हैं और वो आपके वाणी के स्थान को और लग्न को भी देख रहे हैं। तो ये साफ इंडिकेशन है कि आपकी वाणी में, आपके व्यक्तित्व में, आपकी बॉडी लैंग्वेज में गुस्सा रहेगा। वैसे भी धनु वाले जातक थोड़े गुस्से वाले होते हैं और राइटियस होते हैं, मैं कई बार बता चुका हूँ, ये मॉरली करेक्ट रहते हैं लेकिन ब्लंट होते हैं। अब उसका थोड़ा सा प्रभाव इस महीने नेगेटिव देखने को मिल सकता है। ऑफिस पॉलिटिक्स से बचिएगा, अपनी छवि मत धूमिल होने दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे लोग आपकी छवि को खराब करने का ही प्रयास करेंगे। आपने कितना भी अच्छा काम करके रखा हो, कुछ आपके ऊपर आरोप लगाने की कोशिश करेंगे, प्रवोक करने की कोशिश करेंगे, तो उस पर थोड़ा सा ध्यान देना है। चीज़ें बदलना शुरू होंगी अवश्य। शुक्र, पहले बुध की बात करते हैं। बुध पहले आपके नवम भाव में आ जाएंगे 4 तारीख को, क्योंकि वो 10वें घर के स्वामी हैं, तो यहाँ पर आना यानी कि चीज़ें थोड़ी बेटर होंगी, लेकिन बॉसेस से आर्ग्यूमेंट्स 4 तारीख से लेकर 16 तारीख के बीच में हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे सूर्य के साथ बुध है और सूर्य नवम के स्वामी जो बॉसेस का भाव है। लेकिन थोड़ा सा कॉन्फिडेंस वापस आएगा, बुद्धिमत्ता वापस आएगी। ट्रांसफर्स अगर कराना चाह रहे थे अपने कार्यक्षेत्र में, आप चाह रहे थे कि आपका डिपार्टमेंट बदले, तो उसके लिए समय आपका बहुत अच्छा, बहुत श्रेष्ठ दिख रहा है।
इसके बाद अगर हम बात करें तो सूर्य का गोचर होगा सोलह तारीख को। सूर्य आ जाएंगे आपके दसवें भाव में सोलह तारीख को और अट्ठारह तारीख को शुक्र आपके ग्यारहवें घर में आ जाएंगे। अब यहाँ पर परिवर्तन योग बन गया कुछ दिनों के लिए, क्योंकि सूर्य बुध की राशि में है, सूर्य बुध की राशि में है और बुध सूर्य की राशि में है। ये भी पुनः ट्रांसफ़र का योग बना रहा है। अगर आप चाह रहे थे डिपार्टमेंटल ट्रांसफ़र हो तो आपका हो सकता है, और हो सकता है बिना चाहे भी आपका डिपार्टमेंटल ट्रांसफ़र यहाँ पे हो सकता है। आ, ये तो पूरा महीना रहेगा, स्पेशली तेईस तारीख तक ये योग आपका रहेगा ही। आ, लेकिन यहाँ पे सूर्य केतु के साथ आ गए। सूर्य का दसवें घर में आना अच्छा होता है, दिग्बली होते हैं, लेकिन केतु के साथ क्या होता है ना, व्यक्ति का ज़्यादा अटेंशन, अटेंशन नहीं कहूँगा, ज़्यादा ना मन नहीं लगता। एक एक व्यक्ति बहुत डिटैच्ड वे में काम करना शुरू कर देता है। तो सोलह से तेईस तारीख तक यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, क्योंकि इसी पीरियड में ग्रहण भी लग रहा है अट्ठारह सितंबर को, और यहाँ पर दसवें घर पर प्रभाव रहेगा। तो यहाँ पर डिटैचमेंट आना शुरू हो जाएगा, कार्य में मन नहीं लगेगा। कुछ लोगों का जॉब छोड़ने का मन कर जाएगा कि नहीं मुझे नहीं करना, मुझे कुछ और करना है। तो ये सबसे सेंसिटिव टाइम है। फिर बुध आ जाएंगे आपके दसवें घर में तेईस तारीख को, तो वो चीज़ों को संभाल लेंगे, क्योंकि वो भले ही आपके बाधकेश हैं लेकिन वो दसवें घर के स्वामी हैं। कोई भी ग्रह अपने भाव को बचाता है, और यहाँ पे वो उच्च के भी हो जाएंगे और एक महापुरुष, पंच महापुरुष योग भी बनाएंगे। तो चीज़ें अच्छी हैं, लेकिन सेंसिटिव पीरियड जो मैंने कहा ना, सबसे हफ्ते महीने का मध्य भाग वाला रहेगा। गुस्से पर अवश्य कंट्रोल रखिएगा। शुक्र की बात हमने नहीं करी, अट्ठारह को यहाँ पे आ जाएंगे वो, क्योंकि दसवें से धनस्थान में या दूसरे भाव में बनते हैं और खुद लाभेश हैं। तो अगर आपके जॉब में एक्स्ट्रा पैसा कमाने की अपॉर्चुनिटी होती है, अवश्य आपको वो लाभ प्राप्त हो सकता है। विशेष प्रेडिक्शन, बहुत शांत रहिएगा। जो आप अच्छा कर सकते हैं या अपने एरिया में जो बेटर कर सकते हैं उस पर ध्यान दीजिएगा। ज़्यादा लोगों पर ट्रस्ट नहीं करना, लोगों के काम में इन्वॉल्व नहीं होना, और इनिशिएट करना है। अगर कुछ मौका दिखता है कि यहाँ पे लाभ उठा सकते हैं तो इनिशिएट करना है। एनालाइज करने की क्षमता आपके अंदर बहुत अच्छी रहेगी और आ, कहीं ना कहीं आप समय के साथ अपने आप को ढाल लेंगे और प्रॉब्लम को सॉल्व भी कर लेंगे। हर चीज़ पर कंट्रोल रखना है, कभी भी कंट्रोल अपने कार्य का किसी के हाथ में नहीं देना, और कुछ भी रिस्की चीज़ या कुछ भी जिससे आपका नाम खराब हो सकता है बिल्कुल मत कीजिएगा। कुछ नेगेटिव चीज़ें जिन पर बहुत ध्यान देना है, इम्पल्सिवनेस, एग्रेशन, जल्दबाजी और अपने प्रकृति के विरुद्ध कार्य करना, ये सारी चीज़ें तंग करेंगी। चलते हैं बिजनेस की तरफ। जहाँ तक बिजनेस की बात है, महीना ठीक है, अच्छा ही है। आ, सप्तम भाव बिजनेस का होता है, तो सप्तम में मंगल बैठे हैं और वो आपके पंचमेश हैं, सप्तम से लाभ के स्वामी हैं, अच्छा है। बस ध्यान क्या देना है, लग्नेश धीरे हो रहे हैं, जैसे मैंने शुरू में कहा था, मंगल धीरे हो रहे हैं, एक मंदता रहेगी, बुरा नहीं है लेकिन एक दिन का काम तीन दिन में, पेमेंट थोड़ी डिले हो गई, आ, आपका प्रोसेसिंग का कोई कार्य है, मैन्युफैक्चरिंग का कार्य है, आ, कोई इलेक्ट्रिसिटी की प्रॉब्लम आ गई, मशीनरी ख़राब, मंगल है तो मशीनरी ख़राब हो सकती है, तो बस एक डिले रहेगा, अनड्यू डिले रहेगा जो तंग करेगा। ऑब्वियसली जो लोग अपना काम करते हैं उनको पता है कि हाँ अगर डिले आता है तो आ, सीधा उसका प्रभाव रिवेन्यू पे होता है, तो वो एक फैक्टर रहेगा, लेकिन अदरवाइज़ कोई बहुत बुरा टाइम नहीं है। सप्तमेश यानी कि बुध, उनकी स्थिति बहुत अच्छी होती जाएगी। पहले वो अष्टम में रहेंगे जो सप्तम से धनस्थान है, और उनकी स्थिति ठीक हो गई अगस्त के मुकाबले, क्योंकि अगस्त में वक्री हो गए थे, पतित हो गए थे। फिर बुध आ जाएंगे भाग्य स्थान में, चार तारीख को बुध आदित्य योग बनाएंगे भाग्येश के साथ, तो सप्तमेश और भाग्येश साथ में बहुत अच्छा है। फिर तेईस तारीख को बुध यहाँ पे आ जाएंगे और सूर्य सोलह को यहाँ पे आ जाएंगे, तो फिर से बुध उच्च के हो गए और बुध आदित्य योग बनाया, और यहाँ पे भी राजयोग बना रहे हैं, उच्च के हो रहे हैं तो पंच महापुरुष योग बना रहे हैं, तो ये भी आपके लिए विशेष है, अति विशेष है। और शुक्र की स्थिति भी अच्छी है। शुक्र अठारह तारीख को आ, शुक्र अठारह तारीख को आपके ग्यारहवें भाव में आ जाएंगे, और ये क्योंकि सप्तम से पंचम भाव है, यानी कि आइडियाज़ पैसा कमाने की और एक जो गति रुक सी गई थी वो ठीक हो जाएगी अट्ठारह तारीख के बाद। बस ध्यान ये देना है कि ग्रहण लग रहा है चौथे भाव में, जो सप्तम से कर्म भाव है, अट्ठारह तारीख के दो तीन दिन पहले, दो तीन दिन बाद अचानक से आपके कार्यों में कुछ प्रॉब्लम आ सकती है, लॉसेस भी हो सकते हैं और थोड़ा बहुत फ्रॉड भी हो सकता है, यानी कि धोखाधड़ी भी हो सकती है, तो वहाँ पे थोड़ा सा सेंसिटिव रहना है, अदरवाइज महीना बहुत अच्छा है। शुक्र की बात करें तो शुक्र अठारह को यहाँ पे आ जाएंगे तो आपका जो बिजनेस का त्रिकोण भाव है ये बहुत एक्टिवेट हो जाएगा, यानी कि महीने के अंत में आते आते बिजनेस में बहुत बड़े कार्य, बहुत बड़े ऑफर्स, बहुत बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स मिल सकते हैं। विशेष प्रेडिक्शन, ये महीना नई शुरुआत का है, मंगल की ऊर्जा सप्तम में है, उसका लाभ उठाइएगा, बड़े डिसीजन ले पाएंगे, क्यूरियोसिटी रहेगी, फोकस रहेगा, ऊर्जा रहेगी मंगल के कारण, यात्राओं के योग बनेंगे, कई ऐसी मीटिंग्स कर पाएंगे जो नहीं कर पा रहे थे, यात्राओं के द्वारा या लोगों से मिल पाएंगे। अच्छी न्यूज़ आएगी बहुत बार, अच्छा पैसा आएगा कई बार, और धीरे धीरे करके स्टेबिलिटी भी आएगी और डिटर्मिनेशन अलग लेवल पर रहेगा, और इसके साथ ही आप अपने बिजनेस की ब्रांड वैल्यू भी थोड़ा सा बेटर कर पाएंगे। नेगेटिव क्या हो सकता है? ओवर डोमिनेंस, ओवर कंट्रोलिंग, अच्छी चीज़ों को एक्सेप्ट कर लेना लेकिन लॉसेस को एक्सेप्ट ना कर पाना। जो बिजनेस में रहता है और अगर लॉसेस नहीं एक्सेप्ट करता तो कभी-कभी वो बुरा होता है, क्योंकि बिजनेस में लॉसेस आए दिन उतार चढ़ाव चलते ही रहते हैं। जॉब नहीं है कि आपका महीना ख़त्म हुआ और पैसा आ गया, हो सकता है एक महीने बहुत पैसा कमा ले, हो सकता है अगले दो महीने पैसा ही ना आए, तो ये प्रकार की चीज़ें रहती है। और कभी-कभी आप बहुत इम्पल्सिव रहेंगे, वो भी मंगल के कारण ही होगा, और अचानक से कोई बिना सोचे समझे बड़ा निर्णय लेना वो भी इस महीने तंग कर सकता है। इनकम, इन्वेस्टमेंट, एक्सपेंसेस। इन्वेस्टमेंट की बात करें, शुरुआती दस दिन बहुत अच्छे हैं, बीच के दस दिन सर्वश्रेष्ठ हैं, अंतिम दस दिन भी ठीक है। तो ओवरऑल इन्वेस्टमेंट के लिए महीना अच्छा है। आ, अगर हम बात करें इनकम की, उसके लिए भी महीना अच्छा है। आपके आ, लग्न भाव को मंगल देख रहे हैं जो लक्ष्मी स्थान के स्वामी हैं, और शुक्र 18 को उच्च अपनी राशि के हो जाएंगे, वो भी लाभ स्थान में। तो ये बहुत अच्छे योग हैं, कहीं ना कहीं पैसा बहुत कमा पाएंगे। हाँ, मंगल क्योंकि बारहवें घर के स्वामी भी हैं और लग्न को देख रहे हैं तो, तो थोड़े खर्चे भी आपके रहेंगे, उन्हीं की बात कर लेते हैं। मुझे लग रहा है कोई बहुत बड़ा खर्चा आपका इस महीने के शुरुआती आधे भाग में हो सकता है। कोई ऐसा खर्चा जो बिल्कुल भी अनएंटिसिपेटेड था, यानी कि जिसके लिए आप तैयार नहीं थे, और ऑब्वियसली जिसकी इनकम लिमिटेड होती है, अगर कोई बहुत बड़ा खर्चा आ जाता है तो परेशान व्यक्ति होता है। तो वहाँ पे थोड़ा सा दिख रहा है कि कोई अनएंटिसिपेटेड बड़ा खर्चा हो सकता है। इसके अलावा मे बी आप में से कुछ लोग प्रॉपर्टी खरीदें, कोई वाहन खरीदें, उस पर खर्चा होगा। बहुत यात्राएं इस महीने करनी पड़ेंगी, उन पर खर्चा होगा। धार्मिक कार्यों पे खर्चा होगा। आ, आपके बच्चे हैं तो अगर तो उनकी सेहत पर, उनके रखरखाव पर, उनकी पढ़ाई पर बहुत खर्चा होता हुआ दिख रहा है। और इसके साथ ही आ, कुछ बड़े कार्यों को पूर्ण करने के लिए जो बहुत लंबे टाइम से अटक रहे थे, इस महीने कुछ खर्चा हो सकता है। तो खर्चे थोड़े से रहेंगे, शुरुआती आधे भाग में कोई बहुत बड़ा खर्चा जैसे मैंने कहा दिख रहा है। चलते हैं लव एंड रिलेशनशिप की तरफ। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है चांस थोड़े बहुत, लेकिन महीने के एकदम अंतिम भाग में। नए रिलेशनशिप के चांसेस भी हैं, लेकिन जल्दबाजी नहीं, पहले पूरा ट्रस्ट क्रिएट कीजिए, एक अच्छा आ, एक ऐसा माहौल या ऐसी परिस्थिति क्रिएट कीजिए जहाँ पे लगे कि हाँ एक सर्टेनिटी है, और ट्रस्ट बिल्डिंग ज़्यादा कीजिए। मैं कहूँगा कि बहुत जल्दबाजी मत रहिएगा। अगर चीज़ें चल रही हैं, आगे बढ़ रही है, बातचीत हो रही है, तो पहले ट्रस्ट बिल्डिंग कीजिए, फिर भले ही अगले महीने चीज़ों को आगे लेके जा सकते हैं। रिलेशनशिप की बात है, ठीक ठाक है महीना, कोई बहुत बुरा नहीं है। आ, हाँ, पंचमेश की स्थिति थोड़ी सी डामाडोल है क्योंकि वो धीरे हो गए हैं, आ, इसलिए एक डिले आ सकता है, बातें पूरी नहीं हो सकती, हो सकता है उतना एक दूसरे को समय ना दे पाएँ, उसके कारण प्रॉब्लम क्रिएट होगी। लेकिन जैसे जैसे समय आगे बढ़ेगा चीज़ें ठीक होंगी। शुक्र का मेनली 18 तारीख को यहाँ पे आना और यहाँ पे आके पंचम को देखना, यानी कि इंटीमेसी आदि थोड़ी सी जागृत होगी। लेकिन 18 तारीख को ही ग्रहण भी लग रहा है जो पंचम से बारहवें में है। जिनकी कुंडली में दशा अंतर्दशा अच्छी नहीं चल रही, उनके लिए 18 तारीख से 2-3 दिन पहले, 2-3 दिन बाद का समय अच्छा नहीं रहेगा। अचानक से बड़े लड़ाई झगड़े, अचानक से तू तू मैं मैं, अचानक से ट्रस्ट इश्यूज आ सकते हैं। लेकिन फिर बीस तेईस तारीख के, बीस इक्कीस तारीख के बाद चीज़ें बेटर होना शुरू हो जाएंगी। तो ठीक ठाक है, बहुत बुरा नहीं है महीना। हाँ, शनि की दृष्टि तो देखिए पड़ ही रही है, तो एक कॉन्टिन्यूस एफर्ट तो आपको रिलेशनशिप में डालना ही पड़ेगा।
विशेष प्रेडिक्शन, थोड़ी अनिश्चितता रहेगी, लेकिन अपने पार्टनर को और अपने नेचर को समझने की कोशिश कीजिएगा। थोड़ा सा समय उनको देने की एक्स्ट्रा आपको प्रयास करना पड़ेगा इस महीने समय देने के लिए, क्योंकि लग रहा है कि आराम से समय नहीं दे पाएंगे। एंगेजिंग कन्वर्सेशंस कीजिएगा, लेट गो कीजिएगा कि जब झगड़े हो रहे हैं या होने वाले हैं या कोई आर्ग्यूमेंट हो रही है, पता चल जाता है हमें कि ना ये बात आगे बढ़ेगी तो दूर तलक जाएगी, यानी कि आर्ग्यूमेंट्स होंगे इसमें। तो वहाँ पर थोड़ा शांति बना के रखना, वहाँ पे थोड़ा सा अपना ईगो कम रख लेना। कभी-कभी ईगो को हम कम कर लेते हैं ना रिलेशनशिप में, तो रिलेशनशिप बच जाते हैं। तो ये महीना इन्हीं सारी चीज़ों पर फोकस आपको करना है। मैरिड लाइफ की तरफ चलते हैं। मिश्रित महीना है। सबसे पहले तो मंगल सप्तम में है, मंगल दोष अगस्त में ही आ गए थे, तो कई लोगों के बीच में अगस्त में ही झगड़े स्टार्ट हो गए होंगे। सप्तमेश की स्थिति देखें, बुध वो वक्री हो गए थे अगस्त में, फिर पतित हो गए थे, यानी कि अगस्त का महीना थोड़ा सा डामाडोल गया ही होगा। और मंगल तो पूरे महीने बैठेंगे, यानी कि एग्रेशन रहेगा, आर्ग्यूमेंट्स होंगे, लेकिन जैसे जैसे समय बढ़ेगा चीज़ें ठीक होंगी, क्योंकि सबसे पहले बुध की स्थिति ठीक होना शुरू हो जाएगी। बुध पहले चार तारीख को नवम भाव में आ जाएंगे, सूर्य के साथ बुध आदित्य योग, तो थोड़ा सा वहाँ पे जो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन ज़्यादा हो रहे हैं वो कम होंगे। फिर अगर आगे चले तो शुक्र अट्ठारह तारीख को आपके ग्यारहवें घर में आ जाएंगे और शुक्र वैवाहिक जीवन के कारक होते हैं, तो उनका अच्छी स्थिति में आना यानी कि चीज़ें बेटर होंगी। और बुध भी देखिए जो सप्तमेश हैं वो भी अपनी ही राशि के हो जाएंगे तेईस तारीख को, आ, लेकिन फिर वो केतु के साथ आ रहे हैं। तो केतु के साथ आगे क्या होगा ना, थोड़ा सा इमोशनल डिटैचमेंट होगा, लेकिन विद टाइम चीज़ें आगे बढ़ेंगी, विद टाइम चीज़ें अच्छी होंगी। लेकिन शुरुआती पंद्रह सोलह या अट्ठारह उन्नीस तक मान के चलिए बहुत जद्दोजहद करनी पड़ेगी, उसके बाद चीज़ें स्टेबल होना शुरू होंगी। अट्ठारह को ही ग्रहण भी लग रहा है और वो ग्रहण जो है वो आपके सप्तम से दसवें में लग रहा है, यानी कि हो सकता है आउटर जो सर्कमस्टांसेस होते हैं, आपके पति या पत्नी का काम, उसका प्रेशर बहुत हो जाए। इन लॉज बहुत तंग करेंगे इस महीने। इन लॉज के कारण या तो उनको लेकर बहस होगी, उनके लेकर कोई आर्ग्यूमेंट्स हो सकते हैं, उनको लेकर कोई बात हो सकती है, कोई प्रॉब्लम हो सकती है, उसके कारण आप दोनों के ऊपर बहुत इम्पैक्ट रहेगा और ट्रस्ट इश्यूज बहुत रहेंगे। इस महीने जो मेनली चीज़ तंग करेगी ना वो है एग्रेशन और ट्रस्ट इश्यूज, तो इन पर कार्य करने की आवश्यकता है आपको। विशेष प्रेडिक्शन, बहुत भ्रमित स्थिति रहेगी कई बार, आ, कुछ अच्छे मोमेंट्स भी आएंगे क्योंकि शुक्र अच्छे हो रहे हैं, मंगल शुक्र नवपंचम में है यानी कि त्रिकोण में है, तो एक इंटीमेसी भी वापस आएगी। लेकिन overall over excitement, over enthusiasm, over expectation ये बहुत रहेंगे। षड्यंत्र रच रहे हैं, मैं आपको सच बता रहा हूँ, कुछ लोग आप दोनों के खिलाफ षड्यंत्र रच रहे हैं, इनसे बच के रहिए। दोस्त हो, रिश्तेदार हो, बच के रहिए। हर चीज़ अपने फैमिली लाइफ की बाहर वालों से शेयर नहीं करनी।
कुछ लोग अवश्य होते हैं जिनसे आप शेयर कर सकते हैं, लेकिन सबके साथ नहीं। एक खुली किताब कभी भी मैरिड लाइफ नहीं होनी चाहिए। ये सबको पता है कि आपके जीवन में क्या चल रहा है, अच्छा बुरा नहीं, बिल्कुल नहीं। और स्पेशली आज के टाइम में जो सोशल मीडिया ने जो जितना मैरिड लाइफ को ख़राब किया है ना, उतना किसी चीज़ ने नहीं किया। खाना खा रहे हैं साथ में तो सोशल मीडिया पे, रेस्टोरेंट में गए हैं तो सोशल मीडिया पे, हर चीज़ सोशल मीडिया बिल्कुल मत कीजिएगा इस महीने, बुरा प्रभाव रहेगा। आ, माने ना माने इन चीज़ों का प्रभाव पड़ता है, नज़र दोष होती है और अच्छे अच्छे मैंने मैरिड लाइफ इन चीज़ों के कारण ख़राब होती हुई देखी है। बता दिया सबको कि ये बहुत अच्छा चल रहा है, डाल रहे हैं खुश होकर सोशल मीडिया पे, वीडियो बना रहे हैं, रील्स बना रहे हैं, अगले महीने डाइवोर्स हो गए। ये चीज़ें करती हैं काम। तो आ, लोगों की बुरी नज़र से बचें, आर्ग्यूमेंट से जो भी है अपने तक रखें, अपने लेवल पर सुलझाने की कोशिश करें। लेकिन ये है कि आर्ग्यूमेंट्स और गुस्सा इस महीने बहुत ज़्यादा रहेगा। चलते हैं स्टूडेंट्स की तरफ। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, एग्जाम से शुरू करेंगे। शुरुआती दस दिन अच्छे नहीं हैं, उसको छोड़कर सारे दिन अच्छे हैं। बीच के दस दिन बहुत शुभ हैं, अंतिम दस दिन भी अच्छे हैं। अंतिम दस दिन में अपनी ऊर्जा पर नियंत्रण रखिएगा, ऊर्जा को वेस्ट मत कीजिएगा। ओवरऑल बात करें, देखिए बुध स्टूडेंट्स के कारक होते हैं और उनकी अवस्था अगस्त में थोड़ी बिगड़ गई थी, लेकिन इस महीने अच्छी होती जाएगी। पहले वो यहाँ पर बुध आदित्य योग बनाएंगे चार से सोलह, और ऑब्वियसली अच्छा होता है, और पंचम से पंचम में होगा। फिर तेईस को अपनी ही राशि में चले जाएंगे, यहाँ पर भी बुध आदित्य योग बनाएंगे क्योंकि सूर्य सोलह को यहाँ पर आ चुके होंगे, तो तेईस के बाद भी फिर से बुध की स्थिति और भी अच्छी हो जाएगी। तो ये महीना स्टूडेंट्स के लिए अति विशेष है, लाभ मिलेगा। पंचम भाव स्टूडेंट्स का होता है, तो पंचम के स्वामी मंगल राजयोग बना रहे हैं और अट्ठारह तारीख को शुक्र भी यहाँ पर आकर पंचम को देखना शुरू कर देंगे, जो लाभ स्थान के स्वामी हैं, लाभेश हैं। तो स्टूडेंट्स के कई कार्य महीने के मध्य भाग के बाद बनेंगे और सकारात्मकता की वृद्धि पूरे महीने होती ही रहेगी। विशेष प्रेडिक्शन, अपने भोलेपन का फ़ायदा मत उठाने दीजिए। आपके आसपास के लोग आपका फ़ायदा उठा रहे हैं। कोई भी सरकारी कार्य अटक रहा है, कोई एडमिशन का कोई कार्य, कोई पेपर वर्क अटक रहा है, वो बहुत जल्दी पूरा करवा लीजिएगा, वरना बात बहुत अटक जाएगी, बहुत बहुत बिगड़ जाएगी। कभी कभी अकेला महसूस करेंगे, मानसिक लेवल पर उदासीनता भी रह सकती है, तो वहाँ पे किसी से बात कीजिएगा, चीज़ों को समझने की कोशिश कीजिए रादर देन कि एकदम दूसरों को देखकर फॉलो कर रहे हैं। अपना एक अलग तरीका ढूंढिए और थोड़ा सा अपने आप को प्रसन्न रखने की कोशिश कीजिए। जो भी चीज़ आपको प्रसन्नता देती है वो कीजिए। बुरा महीना तो नहीं कहूँगा, अच्छा महीना। सेहत की बात करते हैं। जहाँ तक सेहत की बात है, कुछ चीज़ों पर ध्यान देना है। बीपी की प्रॉब्लम है, बहुत ध्यान दीजिएगा। इस महीने पेट के रोग बहुत तंग करेंगे, एसिडिटी बहुत तंग करेगी, इनडाइजेशन बहुत तंग करेगी, स्किन डिसऑर्डर्स तंग करेंगे, लोअर बैक में दर्द रहेगी, ये चीज़ें ज़्यादा तंग करेंगी। थोड़ा सा और डीप में जाते हैं। जो शुरुआती दस दिन है, एसिडिटी, पेट के रोग, लोअर बैक में दर्द, वेस्ट के आसपास दर्द, कमर का दर्द, ये बहुत तंग करेगा। और बीपी की प्रॉब्लम, अगर आपको हाई बीपी का इशू है बहुत ध्यान दीजिएगा। बीच के 10 दिन पुनः पेट के रोग दिख रहे हैं, एसिडिटी दिख रही है, नेत्र विकार, हार्मोनल प्रॉब्लम, स्किन डिसऑर्डर, नसों के रोग। अंतिम 10 दिन स्लीप डिसऑर्डर, एंग्जाइटी बहुत चरम सीमा पर चली जाएगी, ओवर थिंकिंग बहुत रहेगी, स्लीप डिसऑर्डर रहेंगे और यदि ऑलरेडी कोई मानसिक विकार है तो दिक्कत होगी। इन्फेक्शन और ब्लड डिसऑर्डर्स तंग कर सकते हैं। उपाय की बात करते हैं, आ, एक ही बार ये उपाय करने हैं आपको। आ, आपको सबसे पहले तो महादेव का शुद्ध दूध से अभिषेक करना है। अभिषेक करने के बाद दो प्रकार के पुष्प अर्पण करने हैं, दो प्रकार के फूल अर्पण करने हैं और ओम विश्वेश्वराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना है। इसके साथ ही आपको शिवजी के मंदिर में गुड़ का, घी का दान करना है और कुछ शिव चालीसा की पुस्तकों का भी दान करना है। आशा करता हूँ कि वीडियो काम आएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।